गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम करेंगे chapter number twelve Hindi reader उपयोगी, जो हमारे लिए यूज़फुल हैं। यातायात की बत्तियाँ, यातायात के नियम, देश के नागरिकों, देश के नागरिक यानी हम की सुविधा एवं कुशलता के लिए बनाए गए हैं। अतः यह ज़रूरी है कि हमें इन नियमों मतलब जो रूल्स होते हैं लाइट्स के, उनको भली भांति अच्छे से समझना चाहिए। वे दैनिक जीवन में इनका प्रयोग करना चाहिए ताकि हम स्वयं मतलब खुद को व दूसरों को भी नुकसान से बचा सकें। इसी के ऊपर एक कहानी है, गर्मी की छुट्टियाँ हुई। छुट्टियाँ मतलब अवकाश। आलिया इन छुट्टियों में बाहर घूमना चाहती थी। वह अपने बड़े भैया के साथ पटना आई। वहाँ उसके मामा जी रहते थे। आलिया एक दिन अपने मामा जी के साथ कार में बैठकर बाजार गई। वहाँ बहुत भीड़ थी। अनेक बसें, कारें, साइकिलें तथा रिक्शाएँ चल रही थी। अचानक मामा जी ने एक चौराहे पर कार रोक दी। आलिया ने मामा जी से पूछा, चौराहा मतलब बेटा जो चार राहों वाला रास्ता होता है, जहाँ से चार रास्ते निकलते हैं, सामने यह लाल बत्ती क्यों जल रही है? उसको ये नहीं पता था कि ये लाइट्स वगैरह हैं, कुछ रूल्स हैं। जब हम रोड पे ट्रांसपोर्ट वगैरह चलाते हैं, कार, रिक्शा, बसेस वगैरह चलाते हैं। मामा जी ने बताया, बेटी इस लाल बत्ती का मतलब है सब गाड़ियाँ यहाँ रुक जाएँ। जब पीली बत्ती जलती है तो उसका मतलब होता है कि चलने के लिए तैयार हो जाएँ। कुछ देर बाद सामने हरी बत्ती जलेगी, तब हम लोगों को आगे जाने का रास्ता मिल जाएगा। आलिया ने पूछा, पर मामा जी इस तरह समय बर्बाद करने से क्या लाभ? मतलब नष्ट, खराब करने से, टाइम खराब करने से क्या लाभ? उसको ये टाइम ख़राब करना लग रहा था कि हम रुक रहे हैं फिर चल रहे हैं। रेड लाइट ने बोला रुक जाओ, ग्रीन लाइट ने बोला चले जाओ। मामा जी ने समझाया, इस तरह समय बर्बाद नहीं होता, इससे आने जाने में सुविधा होती है, आसानी होती है। इस तरह वाहनों को आपस में टकराने से बचाया जा सकता है। मतलब वाहन, कार, रिक्शा, बसेस इससे आपस में नहीं टकरा सकती। आलिया बोली, हमारे गांव में तो ऐसी बत्तियां नहीं हैं, वहाँ तो सब लोग बिना रुके जाते हैं। मामा जी ने समझाया, गांव में ऐसी भीड़ नहीं होती, शहरों में तो बहुत सवारियां चलती हैं, यहाँ ये बत्तियाँ ज़रूरी हैं। तभी सामने से हरी बत्ती जली। मामा जी ने गाड़ी आगे बढ़ाई, दूसरी गाड़ियाँ भी चल पड़ी, सामने वाली गाड़ियाँ भी चली। अब दाएं बाएं चलती हुई गाड़ियाँ रुक गई थी।
अब आलिया को यातायात की बत्तियों के बारे में सब बातें मालूम हो गई थी। आपको भी पता है ना, ट्रैफिक लाइट होती है ये एक। ट्रैफिक लाइट के बारे में इसमें थ्री लाइट्स होती हैं, रेड, येलो, ग्रीन, आपको तो सभी पता है। तो आपको भी इन रूल्स का, और अगर आप किसी के साथ जा रहे हो, अपने पापा के साथ, चाचा के साथ, भाई के साथ, तो उनको भी इस रूल्स को ज़रूर बताएं। जैसे आलिया को पता चल गया। अब हम शब्दार्थ देखेंगे। छुट्टी, अवकाश, मतलब अर्थ, बर्बाद, नष्ट। सवारी, यात्री, जो हम पैसेंजर, मतलब हम किसी भी बस में यात्रा करते हैं हम लोग, तो हम लोग क्या हो गए, यात्री। चौराहा, चार रास्तों का केंद्र बिंदु, रा, रास्ता, राह, सुविधा, आसानी, मालूम, ज्ञात होना, पता होना किसी चीज़ का। आलिया कहाँ घूमने गई? पटना। आलिया किसके साथ बाजार गई? अपने मामा जी के साथ। पटना कौन गया था? आलिया। मामा जी ने गाड़ी कहाँ रोकी? चौराहे पर। यातायात की कितनी बत्तियाँ होती हैं? तीन। यातायात की बत्तियाँ कहाँ नहीं होती हैं? गांव में। आलिया छुट्टियों में कहाँ गई? बाहर घूमना चाहती थी। कौन सी बत्ती का मतलब है कि गाड़ियाँ यहाँ रुक जाएं? लाल बत्ती का। इस तरह से समय बर्बाद नहीं होता। गांव में गाड़ी भीड़, गांव में ऐसी भीड़ नहीं होती। आपको ये कुछ सेंटेंस दिए गए हैं वाक्य, तो आपको इस पाठ के अनुसार यहाँ पर ये वाक्यों को लगाना है। आगे देखिए पाठ में संज्ञा शब्दों को छांट कर लिखिए। व्यक्ति इसमें कौन है? आलिया। स्थान पटना। वस्तु कार। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखिए, मतलब यहाँ पर आपको बहुत सारे शब्द दिए गए हैं, उनका एक ही एक ही शब्द में अर्थ होता है। चार राहों का केंद्र बिंदु चौराहा, मतलब चार रास्तों वाला राह। गांव में रहने वाला ग्रामीण, जो गांव में रहता है उनको क्या बोलते हैं? ग्रामीण। सब कुछ जानने वाला सर्वज्ञ। शहर में रहने वाले शहरी। अब आपने इन शब्दों को बहुवचन में लिखना है। बत्ती बत्तियाँ, गाड़ी गाड़ियाँ, रिक्शा रिक्शाएं, आप यहाँ पर रिक्शे भी लिख सकते हैं। सवारी सवारियाँ, वाहन वाहनों, लड़की लड़कियाँ। यह आपका चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। Thank you, have a nice day.